चलिए जान लेते हैं कौन सी वो 6 गलतियां हैं जो आपको प्यार में कभी नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो पहला है दोस्तों, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखना। दोस्तों किसी भी रिश्ते ख़राब होने के पीछे मेन कारण पता है क्या होता है? ज़्यादा उम्मीद लगाना। आप किसी से इतना ज़्यादा उम्मीद लगा देते हो कि वो उस पर खरा नहीं उतर पाती है, तभी आपके मन में दुख होता है, तभी रिश्तों में दरार आता है। तो आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए। मेरी मानो तो कोई भी एक्सपेक्टेशंस ना रखो, खुद के मन को ऐसे ट्रेंड करो कि कोई आपके कोई भी इच्छा पूरी करने के लिए नहीं पैदा हुआ है। आप उसे प्यार करते हो, इसका मतलब ये नहीं कि वो आपके सारी इच्छा पूरी करे। ऐसे अगर आप खुद के मन को समझाओगे तो आपका जो एक्सपेक्टेशंस है ना वो बहुत कम हो जाएगा, जो आपके रिश्ते के लिए हेल्दी ही होगा, ठीक है। दूसरा गलती है दोस्तों, ऑलवेज अवेलेबल रहना। प्यार में पड़ते ही लोग क्या करते हैं, ऑलवेज अवेलेबल हो जाते हैं, फ़ोन में, मैसेज में, मिलने में। तो ऑलवेज अगर आप अवेलेबल रहोगे तो धीरे धीरे क्या होगा, पार्टनर के मन में आपके प्रति जो रिस्पेक्ट है, आपको अचीव करने के लिए जो एक पागलपन होता है वो सारा का सारा कम हो जाता है। जैसे वो सब कम हो जाता है वैसे इंटरेस्ट भी कम होने लगता है। तो आपको बिल्कुल भी ऑलवेज अवेलेबल नहीं रहनी है। और दोस्तों अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना, क्योंकि love tips के ऐसे Videos मैं लाती रहती हूँ। तो दोस्तों 3 नंबर पॉइंट है ज़्यादा वैल्यू दे देना। दोस्तों जब भी रिलेशन में कोई दोनों पढ़ते हैं तब क्या करते हैं, जो जिनका emotions थोड़ा ज़्यादा होते हैं तो सामने वाले को वो बहुत ज़्यादा वैल्यू दे देते हैं। तो इतना ज़्यादा वो वैल्यू देते हैं, अगर वो रूठ जाते हैं तो हाथ जोड़ के गिड़गिड़ा के मनाते हैं, उसके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार होते हैं। तो इतना अगर आप वैल्यू दे दोगे तो जिसको आप वैल्यू दे रहे हो उनके नज़र में आप खुद की रिस्पेक्ट कम करते हो, उनके नज़र में आपका वैल्यू धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो आपको हमेशा ये याद रखना होगा कि आपको सामने वाले को ना ही ज़्यादा वैल्यू देनी है, ना ही इग्नोर करना है, ना ही कम वैल्यू देनी है। आपको हमेशा एक बैलेंस क्रिएट करना होगा कि रिश्ते में आप दोनों समान हो, वो भी एक पार्टनर है, आप भी एक पार्टनर हो, तो दोनों का जो रिलेशन है वो एक लव रिलेशन है, तो दोनों का उसमें जो महत्व है वो सेम है, वो समान है, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, कोई छोटा नहीं है, तभी तो प्यार हुआ है। तो किसी को ज़्यादा वैल्यू बिल्कुल भी नहीं देना। चौथा है दोस्तों बंधन देना। ये बहुत ही बुरी चीज़ है रिश्तों में, इससे रिश्ता बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। जैसे ही प्यार होता है तो सामने वाले को हम बंधन देने लग जाते हैं कि ये मत करो, वो मत करो, ऐसे मत करो, वैसे मत करो। अब देखिए बंधन में प्यार नष्ट हो जाता है। तो ये आपको हमेशा याद रखना है, आपके पार्टनर को आप कभी भी बंधन नहीं देना, ठीक है। आप हमेशा उसको आज़ादी देना, जितना आप आज़ादी दोगे वो आपको उतना रिस्पेक्ट करेगा, आप दोनों में प्यार भी बना रहेगा।
तो दोस्तों पांचवी है, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, बाद में आप भूल जाओगे। तो पांचवी है दोस्तों, गुस्से में गाली देना। बहुत से ऐसे कपल्स मैंने देखी है कि बहुत ज़्यादा गुस्से में वो लोग स्लैंग लैंग्वेज, गाली का यूज़ कर देते हैं। हालांकि उसमें ऐसा नहीं कि प्यार नहीं है, प्यार उनमें होता है, लेकिन फिर भी वो लोग गाली दे देते हैं, गुस्से में कंट्रोल नहीं। तो इसको आपको हमेशा सोच के रखना है कि चाहे कितने भी बुरी परिस्थिति हो, हम अपने पार्टनर को गाली नहीं देंगे। इससे क्या होगा, आप खुद की भी रिस्पेक्ट डाउन करते हो, सामने वाले को भी रिस्पेक्ट डाउन करते हो, इससे रिश्तों में दरार आना शुरू हो जाता है, ठीक है। बाद में जब सब कुछ ठीक हो जाता है लेकिन वो गाली लोग नहीं भूल पाते हैं। तो इसको आपको याद में रखना है, गाली नहीं देना है चाहे कितना भी गुस्सा हो। लास्ट है दोस्तों 6 पॉइंट है, ज़्यादा emotions दिखाना। अगर आप बहुत ज़्यादा emotions दिखाओगे तो सामने वाले की नज़र में आपकी जो छवि है वो डाउन हो जाएगी। तो आपको हमेशा ये याद रखना है कि बहुत ज़्यादा आप emotions ना दिखाना, जैसे कि रोना, गिड़गिड़ाना, ये सारी emotions आपको कंट्रोल करनी, emotions में आपको एक बैलेंस करनी होगी। तो ये आज की जो 6 पॉइंट है, ये जो गलतियाँ हैं ये आपके प्यार में बिल्कुल भी नहीं करनी है, तो फिर आपकी रिलेशन स्ट्रांग होगी, अच्छा रहेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, और ऐसे love tips related video अगर आपको सारे चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।